हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Tech Fingers यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे बैकपैक के बारे में बात कर रहे हैं जो कि एक देखो सिंपली लूनार्स का ये इस ब्रांड का जो बैकपैक है, आपने शायद इसका नाम नहीं सुना होगा, लेकिन गाइस अगर मैं आपको ये बोलूं कि पिछले महीने में ये बैकपैक इसका पाँच हजार पीस सिर्फ और सिर्फ अमेज़न में सेल हुआ है, तो आप इस बात पे यकीन करोगे? गाइस ना जाने क्या हुआ है, लेकिन इस बैकपैक की सेल्स एकदम से बहुत राइज हो गई है और बहुत ही कमाल का बैकपैक है और इसके रिव्यूज भी बहुत अच्छे आ रहे हैं। तो गाइस इसलिए मुझे लगा कि इस बैकपैक पर एक वीडियो जरूर बनना चाहिए। तो गाइस ब्रांड की बात कर ले तो यह है लूनार्स। सिंपल सी ब्रांडिंग कर रखी है, ठीक है, ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल सिलाई कर रखी है और डेफिनेटली सिलाई ही कर रखी है यहाँ पे, ठीक है। और इसमें अलावा कैपेसिटी की बात करो 35 लीटर की। अब 35 लीटर में ये तो नहीं बोलूंगा कि ट्रैवलिंग के लिए एक बहुत बड़ा और बढ़िया ऑप्शन है, ऐसा तो नहीं कहूंगा, लेकिन हाँ ट्रैवलिंग भी आप कर सकते हो अगर आप अपने अकेले, अगर आप अकेले ट्रैवल कर रहे हो तो अपने खुद के एक या दो दिन के कपड़े या तीन दिन के कपड़े आप मैक्स टू मैक्स इसमें कैरी कर सकते हो, ठीक है, एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। लेकिन ये मेनली है स्कूल, ऑफिस और कॉलेज के लिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो फीचर्स है इस बैकपैक के ये इन तीनों के लिए, और ट्रैवलिंग के लिए मैं इतना ज्यादा इसको सजेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है। हाँ, अब प्राइस इसका रहेगा नॉर्मली तो इसका प्राइस 1699 है, लेकिन अभी इसकी प्राइस तो सेल में आया है और इसमें बहुत बड़ा डिस्काउंट है, आठ सौ पचास रुपए का इसमें सीधा सीधा डिस्काउंट है और इसी वजह से एकदम से इस बैकपैक की सेल्स बहुत ज्यादा बढ़ गई है, ठीक है। तो सेल प्राइस रहेगी इसकी एट हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज, मतलब अगर आप अभी खरीदते हो तो आपको एट हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज में ये बैकपैक मिल जाएगा और वारंटी आपको मिलती है एक साल की, ठीक है। और गाइज लुक की बात कर ले तो मैं कहूंगा एक एवरेज लुक है, मैं ये नहीं बोलूंगा कि एक बहुत ही कमाल का लुक है, ऐसा नहीं बोलूंगा, एवरेज लुक है, ठीक है। लेकिन गाइज डबल साइडेड जिपर जो है आपको इसके अंदर देखने को मिलता है इस बैकपैक में, वो भी सिर्फ एट फोर्टी नाइन रुपीज के बैकपैक में आपको डबल साइडेड जिपर देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। और बात कर ले अगर इसकी क्वालिटी की, तो गाइज क्वालिटी मैंने एक्चुअल में इसका टेस्ट किया है, क्योंकि ये जो बैकपैक मुझ में वो शौक रहा जब मैंने इस, इस बैकपैक को अपने ऑफलाइन शोरूम में इस बैकपैक को देखा, ये मुझे लगा नहीं था लूनार्स जैसे जो ब्रांड्स है अभी ये कोई इतना वेल एस्टेब्लिश्ड ब्रांड्स नहीं है, लेकिन इनके बैकपैक जो है एक्चुअल में अवेलेबल है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जयपुर में एक्चुअल में इसके बैकपैक अवेलेबल है, तो मैंने इसको चेक किया तो मुझे ये बैकपैक मिला, मैंने देखा इसके जिप की क्वालिटी बहुत ही कमाल की है, ठीक है। लेकिन फिर भी अमेज़न में इसके सेल एकदम से बढ़ने के जो रीजन जो मुझे समझ में आता है वो है ये इतनी बड़ी सेल, इसके प्राइस सीधा आधा हो गया है, है ना। तो इसीलिए मैं कहना कि मुझे ऐसा लगता है कि ये एक बहुत बड़ा रीजन रहेगा। बाकी अगर इसका इन हैंड फील और बाकी सारी चीज़ों की बात करूँ तो गाइज़ सीधा सीधा बात, मैं कोई बहुत बड़ा मैजिकल चेंज इस बैकपैक में नहीं देख रहा हूँ जो कि बाकी किसी बैकपैक में ना हो, है ना। और बाकी सारे बैकपैक की तरह ही बहुत अच्छा जो है इसका टच फील और सारा डिजाइन वगैरह सब कुछ काफी सही लग रहा है, ठीक है। आ, कुछ बहुत बड़ा ऐसा नहीं है कि पिछले एक ही महीने के अंदर अंदर पाँच हज़ार की सेल हो गई, ये रेयरली कभी होता है किसी बैकपैक के केस में, ठीक है, क्योंकि बैकपैक्स बहुत सारे अवेलेबल होते हैं तो उनमें से किसी एक बैकपैक पे इतना ज्यादा सेल्स नहीं होते। हाँ वो बात हो रहा है कि सारे बैकपैक्स को मिला रहे तो बहुत तगड़े सेल्स होते हैं, ठीक है, बैकपैक सबसे ज्यादा बिकने वाली चीज होती है, ठीक है, लेकिन इस अकेले बैकपैक पर इतनी ज्यादा सेल्स के तो मुझे उम्मीद नहीं थी, है ना। जब मैंने इसका इन हैंड फील देखा तब भी मुझे कोई ऐसा एकदम आउटस्टैंडिंग प्रोडक्ट तो नहीं लगा, ठीक है, लेकिन हाँ मुझे ये बात तो कहना पड़ेगा कि इतने ज्यादा सेल्स इसकी हो रही है, ठीक है। बाकी अगर बात कर ले, कलर है इसका नेवी ब्लू, अगेन एक बहुत बढ़िया कलर तो नहीं बोलूंगा, <laughs> ठीक है। हाँ इसका एक प्रीमियम लुक जरूर मिल रहा है इसमें, ठीक है। अगर आप इसका black and navy blue combination अगर इसका देखोगे तो एक अच्छा खासा प्रीमियम लुक इसमें मिल रहा है, ठीक है, तो वो एक अच्छी बात हो सकती है। और आइटम वेट है 440 ग्राम, इंक्लूड कंपोनेंट्स बैकपैक रहेगा और तीन साल क्या सॉरी तीन लार्ज कंपार्टमेंट्स आपको इसमें देखने को मिलेगा, ठीक है, और जिसमें लास्ट वाला जो कंपार्टमेंट है उसके अंदर वो एक लैपटॉप कंपार्टमेंट रहेगा, ठीक है। हाँ मैं ये नहीं बोलूंगा कि वो आ, कोई वेल जिसे होता है ना, अगर हम हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ तक अगर हम कोई बैकपैक लेने जाते हैं तो वहां पर आपको एक वेल पैडेड लैपटॉप लैपटॉप का जो है कंपार्टमेंट देखने को मिलता है ना, एक अलग से एक वेल डिजाइंड एक पॉकेट मिलता है लैपटॉप के लिए, है ना, जिसके अंदर वो एकदम अच्छा खासा पैडेड रहता है नीचे से साइड से हर जगह से, तो वैसा कोई कंपार्टमेंट इसमें नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर मैं ये बोलूंगा 15.6 इंच के लैपटॉप के लिए एक कंपार्टमेंट इसमें है जो कि आपको बहुत ज्यादा काम आएगा, ठीक है। और यहाँ पे हाई क्वालिटी जिपर्स है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया, लाइट वेट ड्यूरेबल फैब्रिक है, वाटर रिपेलेंट मटेरियल है, ये सारी चीजें यहाँ पर वाटर रिपेलेंट मटेरियल होना बहुत ही अच्छी बात रहेगी मुझे, क्योंकि देखो एक होता है वाटर प्रूफ कि पानी अंदर नहीं जाएगा, ठीक है, वाटर रिपेलेंट पानी अब्जॉर्ब भी नहीं करेगा, है ना, तो ये एक बहुत अच्छी बात रहती है, ठीक है। और आइटम डायमेंशन है thirty one into twenty one into forty eight, ठीक है, तो काफी मतलब साइज काफी अच्छा है इसका। और बाकी अगर इसके लेबलिंग को अगर हम देखें तो अगर आप देख सकते हो यहाँ पे पैडेड हैंडल है जो कि अगेन एक बहुत अच्छी चीज है, और आपको थ्री लार्ज कंपार्टमेंट्स देखने को मिलेंगे। और सबसे आगे वाला जो कंपार्टमेंट है ना वो एक ऑर्गेनाइजर कंपार्टमेंट है, ठीक है, एक ऑर्गेनाइजर कंपार्टमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और इसके अलावा one water bottle side holder आपको देखने को मिलेगा, इसमें वाटर बॉटल या फिर अम्ब्रेला जो भी आप रखना चाहते हो वो रख सकते हो। फ्रंट इजी पॉकेट आपको मिलता है ये वाला, ठीक है, थोड़ा कर्वी शेप में है, अगेन ये अट्रैक्टिव तो लगता है लेकिन ठीक है, देखो अपनी अपनी पसंद है, है ना, मैं इसमें ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा। और 900 D super tough polyester base आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। सुपर टफ पॉलिस्टर बेस इसलिए देखने को मिलता है क्योंकि आपने, मैंने जैसे कि आपको बताया, इसमें कोई लैपटॉप के लिए वेल पैडेड सेक्शन नहीं मिलता है, लेकिन इसका जो बॉटम है वो सॉलिड होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अंदर पैडेड होना हो लैपटॉप के नीचे मतलब जो बैकपैक है ना उसके नीचे की तरफ पैडेड होना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब भी हम बैग को कहीं ले जाके एकदम से रखते हैं ना तो लैपटॉप का नीचे वाला सेक्शन टूटने के चांसेस ज्यादा होते हैं, ऊपर वाले सेक्शन में कभी कोई इश्यू होता नहीं है। तो वहां पैडेड हो ना हो कपड़ों के बीच में एडजस्ट हो जाता है, लेकिन नीचे की तरफ पैडेड होना बहुत ज्यादा जरूरी है, जो कि इसके अंदर दे के रखा है, ठीक है। तो ये padding for base with padding for protection, ये बहुत ही ज्यादा जरूरी था और वो यहाँ पर उन्होंने किया। अगर ये नहीं होता ना तो मैं इस बैकपैक को अभी आपको रिकमेंड करता भी नहीं, है ना। ये चीज देख के मैंने इस बैकपैक को रिकमेंड किया है, ठीक है। अगेन अब चलते हैं नेक्स्ट, फ्रंट पॉकेट आपको मिलेगा इजी एक्सेस के लिए, ठीक है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। और बाकी हैंगिंग लूप है यहाँ पर, ये देखिए ये एक हैंगिंग लूप आपको मिल जाता है। और ऑर्गेनाइजर पॉकेट डेफिनेटली है, और वाटर बॉटल पॉकेट इस बारे में ऑलरेडी बात कर चुके हैं। रेटिंग 4.0 है, 15.6 इंच का लैपटॉप ये रख सकता है। अब बैक के पीछे की साइड का जो रहता है हमारा, जो कि अगेन सबसे ज्यादा जब हम चलते हैं तो आगे जो हमारे पैडेड ये तो बेल्ट वगैरह रहता है वो उसके बारे में बात करते हैं। तो पैडेड शोल्डर स्ट्रैप आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, अच्छा खासा वेल पैडेड शोल्डर स्ट्रैप है। और इसके अलावा व्हाइट स्ट्रैप्स आपको देखने मिले, व्हाइट स्ट्रैप्स होना बहुत जरूरी है गाइस, नहीं तो क्या कंधों पे बहुत एकदम तगड़ा लाल निशान बन जाता है, ठीक है। तो व्हाइट स्ट्रैप्स रखा है, ये बहुत अच्छी बात है। फिर भी देखो अगर 2-3 घंटे तक अगर आप इसको टंगा के चलते हो तो होना ही है, उसमें तो कोई मतलब मैजिक तो कुछ हो नहीं सकता, ठीक है। और थ्री डी एयर मैश आपको देखने को मिलेगा, ये इसलिए ताकि पसीना ना हो बहुत ज्यादा, ठीक है। Reinforced batak stitching on loading points और ड्यूरेबिलिटी, तो ये जो स्टिचिंग है आपको यहाँ पे देखा, ये ड्यूरेबिलिटी के लिए होता है, ताकि क्या होता है ना कि लैप जब बैग पुराने हो जाते हैं ना, थोड़े टाइम बाद पुराने होते हैं, तो उसकी जो सारी रुई होती है वो खिसक के नीचे आ जाती है, स्पंज जो होता है वो खिसक के नीचे आ जाता है, और रुई होती है, रुई तो खैर होती नहीं है, स्पंज जो होता है स्पंज खिसक के नीचे आ जाता है। तो बीच में स्टिचिंग करने से क्या होता है कि स्पंज खिसक के नीचे नहीं आ सकता, उसको बीच में एक सपोर्ट मिलता है। तो इसीलिए देखो छोटे छोटे बारीकी में काम करिए करा गया यहाँ पर, तो ये बहुत बढ़िया। तो बड़े बड़े ब्रांड्स भी सोचते नहीं है इस चीज के बारे में, है ना, तो जो कि यहाँ पर उन्होंने सोचा है इस बारे में, मतलब बहुत ही ज्यादा अप्रिशिएट करूंगा इस चीज को, ठीक है। और एडजस्टेबल स्ट्रैप लेंथ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। बाकी गाइज सारी चीजें आपके सामने है, ठीक है। ये है इसका ऑर्गेनाइजर पॉकेट, जिसके अंदर आप टैबलेट रख सकते हो, मोबाइल रख सकते हो, चार्जर रख सकते हो, कार्ड रख सकते हो, सब डायरी वगैरह सब कुछ, जो कुछ भी, चश्मा वगैरह सब कुछ आप यहाँ पे रख सकते हो, ठीक है। पेन के लिए, हर चीज के लिए आपको एक अलग सेक्शन आपको तो देखने को मिल जाता है, ठीक है। और ये एक एंटी थेफ्ट इंटरनल ऑर्गेनाइजर ऑर्गेनाइजर है, तो यहाँ पर उसको यूज कर सकते हो। तो बाकी गाइज ये है कुछ ओवरऑल इसका जो लुक जो आप देख सकते हो, यहाँ पे कुछ इस तरीके का लुक है। सामने बस एक चीज है जो मुझे इस बैग में अगर मुझे कहने कोई कमी लगी है, तो एक तो कलर कोई दूसरा हो सकता था, ठीक है। और अगेन इसको ब्रांडिंग जो किया था ना, इसकी सिलाई देखो, सिलाई मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सिलाई में कोई प्रॉब्लम है, सिलाई में ब्रांडिंग करने में कोई प्रॉब्लम है, ये नहीं कह रहा हूँ, ठीक है। लेकिन यार आ, आज के डेट में, आज के डेट में आ, थोड़ा बेटर हो सकता था, थोड़ा बेटर तो हो सकता था, ठीक है। लेकिन गाइस अगेन मैं बोल रहा हूँ जैसे कि बहुत सारे चीजें ऐसी होती है दुनिया में तो हमें लगता है कि यार इसमें क्या है, लेकिन फिर भी बहुत बिकते हैं, ठीक है। तो वैसा ही कुछ यहाँ पर भी है, कुछ बहुत भयंकर चीज तो नहीं है लेकिन सेल्स बहुत अच्छे हो रहे हैं इसके। तो गाइज आप इसको कंसिडर कर सकते हो। बस अगर आपको ये ब्रांडिंग अच्छी लगी है तो फिर आपको कोई इश्यू वाली बात नहीं, सारी चीजें यहाँ पर बहुत ही अच्छी है, ठीक है। तो आप इसको जाके परचेस कर सकते हो। मैं इसको इसको जो बाय बाइंग लिंक है वो मैं उसको इसको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली जाके उसको परचेस कर सकते हो, या फिर किसी दूसरे बैकपैक के साथ तो कंपेयर करना चाहते हो कंपेयर भी कर सकते हो, है ना। तो ये दोनों ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। बाकी गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगे वीडियो लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आगे मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।